नमस्ते, आज हम बात करेंगे पानी के बारे में और भारतीय भूजल निधि संकेत नाम का एक विज्ञान है जो भूगर्भ में रहे जल को कैसे पहचानेंगे, कैसे उस तरह के लक्षण होते हैं जो ज़मीन में पानी होता है, उसके बारे में थोड़ी बात करेंगे। तो सबसे पहले ये विद्या भारत की प्राचीन विद्या है और ये विद्या से ये ज्ञात हो सकता है कि ज़मीन के अंदर पानी कितनी गहराई में है, कैसा है और वो उपलब्ध हो सकता है कि नहीं हो सकता है। हो सकता है आज का विज्ञान इसमें प्रश्न उठाए, लेकिन ये बात अनुभवात्मक है और बहुत जगह पर यह सही साबित हुई है। तो बृहत्संहिता नामक एक ग्रंथ है जो वहारा वराहमिहिर ने पाँचवीं छठी शताब्दी के आसपास लिखा है। उसमें दफारगला अध्याय नाम का एक अध्याय, तिरपनवा अध्याय आता है। उसमें जल किस वृक्ष के आगे पीछे नज़दीक में जल हो सकता है उसकी बात उन्होंने की है। तीस प्रकार के वृक्ष उन्होंने बताए हैं जो हमको बहुत उपयोगी होता है। यदि किसानों को और और लोगों को आज ये विद्या बहुत ही उपयोगी है, इसका कारण है कि हम एक बोर करते हैं और उसमें पानी नहीं होता है तो निराशा हो जाती है। हो सकता है उसके पास ही पानी हो और हमको पता न हो और हम बोर करें और फिर दूसरे बोर के पैसे न हो या फिर बहुत खर्च आ जाए और हम दूसरा बोर ही न कर पाए। उससे अच्छा है हम अनेक माध्यमों का उपयोग करके, बहुत सारी विद्या है उसका उपयोग करके हम पानी पहले जाँच लें और बहुत सारे सिम्टम्स पॉजिटिव आने पर ही हम उसके ऊपर कार्य करें। तो ये सबसे पहली बात है कि हम उसके ऊपर आज कुछ बताएंगे आपको। तो ये केवल प्राचीन भारत की बात नहीं है, आधुनिक भारत में भी मल्टीनेशनल लेवल की कंपनी भी इसका उपयोग कर रही है। उस कंपनी की मैं बात करूंगा, होफमान लोरोश नामक एक कंपनी है। उन्होंने थाने या मुंबई के आसपास अपने एक यूनिट लगाने का था, तो उसमें उस समय की बात है जो 1930-40 के आसपास, तो उस समय अंग्रेज लोगों का शासन था और ये मुंबई थाने के आसपास जब वो कंपनी लगाने की थी तो उन्होंने अपने एक इंजीनियर जिसका नाम है रुडोल्फ रूफ, उसको एक भेजा और उनको ये विद्या उसने कहीं सीखी थी भारतीय के पास से, और वो अलग-अलग प्रकार से उन्होंने जल परीक्षण किया और आपको आश्चर्य लगेगा कि उन्होंने जहाँ पर कहा वहाँ पर इन्होंने खुदाई की और वहाँ से जल निकला। पहले के ज़माने में बहुत कठिन था, लेकिन वो एग्जैक्ट उन्होंने बताया और एग्जैक्ट उसी गहराई पर पानी निकला। जब उसके बारे में पूछा गया लोगों ने उसको इंटरव्यू लेकर कि आप वैज्ञानिक होकर ये कंपनी मल्टीनेशनल कंपनी सारे विज्ञान का उपयोग करके ये सब बातें कह रही और एक तरफ वो ऐसी विद्या का उपयोग कर रही है, तो वो, वो क्या सही है मतलब। तो उन्होंने ग्यारह पेज की अपनी एक जो अपना एक पत्र दिया या तो अपना एक रखा 11 पेज में उसका विवरण दिया, उसमें ये रखा है कि हमारे अनुभव के आधार पर, चाहे विज्ञान माने न माने, लेकिन अनुभव के आधार पर ये सिद्ध होता है कि ये विद्या वास्तविक है। ये मल्टीनेशनल कंपनी के अनुभव की बात की। तो बहुत सारे अनुभव ऐसे हुए, खास करके जब जब अकाल पड़ा, जब जब एक ही ऐसी स्थिति आ गई, तब तब ए, ऐसी मतलब ये विद्या ने बहुत लोगों को बचाया। खास करके मैं कहना चाहूँगा कि संयुक्त अरब अमीरात है जो यूएई कहते हैं, उसमें आ, आ, मैं कहता हूँ कि उसमें एक जो इंजीनियर है जो गुजराती था, उसने भी इसका बहुत प्रयोग किए थे और उस उसमें भी सफलता पाई थी। बृहत संहिता नामक ग्रंथ में बहुत सारी ऐसी बातें हैं, उसमें बहुत सारे संकेत दिए हैं जो हम अंतर के पानी को, ज़मीन के अंदर के पानी को हम बाहर हम ज्ञात कर सकते हैं, उसको पहचान सकते हैं और वो करीब करीब 90% ये सही निकलता है। तो आज हम बात करेंगे उसका। अब पहले के ज़माने में जो उपयोग होते थे साधन, उसकी मैं बात कर दूं ताकि हम तुरंत कर सके सब। तो उसमें केवल एक दो एक प्रकार के जो स्टिक होती थी ताम्र की या कॉपर की, वही रखी जाती थी और उसके अंदर एक प्रकार का वाइब्रेशंस आता था। वो वाइब्रेशंस के दो कारण, एक तो गुरुत्वाकर्षण है जो ज़मीन के अंदर है, जो मॉडर्न साइंस ऐसा मानता है कि गुरुत्वाकर्षण के कारण और जो हमारा आकाशीय है उसके दोनों के तरंगे मिलने से ये आज भी अनुभव हम कर सकते हैं कि वहाँ पर वो गोल गोल घूमने लगेगा, जहाँ पर पानी नीचे से जा रहा होगा तो आपको पता चल जाएगा यहाँ पानी है। दूसरी एक श्रीफल की विधि है, कोई भी नारियल लेकर वो खड़ा हो जाएगा तो वो एक प्रकार के वाइब्रेशन से उससे वो नारियल खड़ा हो जाएगा। उसका मैं प्रयोग दिखा सकता हूँ, हम बाद में के वीडियो में उसका भी देखेंगे। एक तीसरी पद्धति है जो है इस प्रकार का जो एक होता है डाउजलिंग, उससे हम ये कर सकते हैं और ये हिलने लगता है जहाँ पानी की जगह है वहाँ पर। उसकी भी मैं बात इसकी करने वाला हूँ, आज ये विषय नहीं है, इसका विषय नहीं है, तो ये भी एक पद्धति है। ऐसे पानी देखने की 4 या 5 पद्धति बताई गई है। सबसे सक्सेस विधि हमने एक जो मशीन बनाया है, हमने एक डेवलप किया है, उसके द्वारा भी हम होटर को, बोर होटर को जान सकते हैं कि कहाँ पर वो इंगित करता है। बहुत सारी बातें वो इंगित करते हैं, उसमें सेंसर लगे होते हैं, तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी के सहाय से उसको ज्ञात किया जाता है। अब वराहमिहिर में 30 अलग अलग प्रकार के वृक्षों की बात की है जहां पर पानी हो सकता है। उन्होंने कहा है कि जहां पर वल्मीक अर्थात सर्प कीटादि जहां रहते हैं, एक बड़ा होता है उसको वल्मीक हम कहते हैं, बड़ा वो अपना एक प्रकार का वो घर बनाता है और वो हमेशा गीला जैसा रहता है, काली काली मिट्टी रहती है उसमें। तो इस प्रकार का जहां देखने को मिले उसके आसपास पानी हो सकता है। दूसरा है, मैं जिस वृक्ष के नीचे बैठा हूँ वो वृक्ष का नाम है गुलर।
तो इसके नीचे, ये वृक्ष के नीचे भी पानी की पूरी संभावना होती है। ये वृक्ष ऐसा है कि जो पानी का बहुत ही संग्रह करता है। औदुम्बर जिसको कहते हैं संस्कृत में, और गुलर जिसका नाम है, उसके फल भी आते हैं छोटे छोटे, उसके आपके फोटो भी देख सकते हैं। अब हम एक परीक्षण करेंगे। गुलर बताया है, नीम बताया है और बरगद बताया है, ऐसे तीस वृक्ष बताए हैं। हम हर एक वृक्ष का देखेंगे कि उसके पानी है तो ये मशीन आपको दिखाएगा खुलकर कि इसमें कितने पानी है, कितना पानी है। दूसरे वृक्ष के पास जाएंगे तो उधर दिखाएगा, इमली के पास जाएंगे तो उधर दिखाएगा। तो हम आज ये परीक्षण करने वाले हैं। तो चलिए आज परीक्षण आरंभ कर देते हैं प्रायोगिक कि कितना पानी इसमें है। तो ये मैं अपने विद्यार्थी ने, जो ये गुरुकुल के विद्यार्थी है, वो हम इसको विज्ञान सिखाते हैं। तो ये एक मशीन है, हम मशीन देखें पहले। अब ये मशीन जो है वो आप देख सकते हैं, ये ओरा टेस्टिंग मशीन है, लेकिन हमने उस तरह से डेवलप किया वो बहुत कुछ कर सकता है। तो इसमें देख सकते हैं आप, इसको रखा है हमने ये गुलर के पेड़ के सामने। अब देखते हैं वो देख देखिए वो वो धीरे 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 देखिए वो खुल स, खुल खुल गया है पूरा। उसमें कोई आज चालाकी नहीं है। फिर से हम करें, आप आप देख सकते हैं वो ऐसे ही रखेगा, लेकिन जैसे ही पानी का वो सेंसर लगेगा, देखिए उसके हाथ स्थिर है और मशीन पूरा खुल गया। दूसरा हम जाएंगे अब आगे आगे जाएंगे हम वो बरगद के पेड़ के पास। बरगद के पेड़ के पास हम जा जा रहे हैं अभी। बरगद के पेड़ के पास हम देखेंगे कितना पानी है वो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर भी कि बरगद के पेड़ के पास कितना पानी है, ये मशीन से हम ज्ञात कर सकते हैं। देख सकते हैं आप मशीन। अब देखिए बरगद के पेड़ के पास गई, वहाँ पर देखिए वाटर लेवल बहुत आया है, जो वराहमिहिर ने बात की है उसमें। आगे हम जाएंगे तो एक इमली का वृक्ष है, इमली के वृक्ष के पास जा सकते हैं। हम जाएंगे अभी इमली के वृक्ष के पास। देख सकते हैं आप गुरुकुल में इमली का वृक्ष है। इमली के वृक्ष के नीचे कितना पानी है वो देखते हैं, आप देख सकते हैं। देखिए वो, अब देखिए इमली के वृक्ष के नीचे आसपास में कम पानी दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हो उसको। आप देखिए जहां पर वाटर का लेवल नहीं होगा वो कम खुलेगा। और परीक्षा पद्धति हम आपको दिखाने वाले हैं, वो भी हम आपको दिखाएंगे, आप देख सकते हैं। आगे हम जाएंगे तो आगे एक सामान्यता से यहाँ परीक्षण करेंगे कि इधर पानी का लेवल कितना है। तो हम ऐसे ही वृक्ष के आसपास नहीं, लेकिन कहीं पर भी ये परीक्षण कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि सेंसर लगाया हुआ है, देखिए ये स्थान पर पानी दिखाई रहा है। हमने अभी बात की थी तो वहाँ पर तो अलग अलग जगह पर हम ऐसे पानी के लेवल को हम जांच सकते हैं, नाप सकते हैं। ये सेंसर हमने डेवलप किया है। तो आगे हम अंतिम परीक्षण करेंगे अभी। तो वहाँ पर हम जाएंगे जहाँ पर हमने बात की थी एक प्रकार का जो सर्प और जहाँ कीटे रहते हैं, वहाँ पर हम देख सकते हैं कि कैसे वहाँ पर कितना पानी हो सकता है वो हम देख सकते हैं। तो हम आ गए हैं वापस यहाँ पर और उसके आसपास का वाटर का लेवल हम देख सकते हैं ये मशीन के माध्यम से।
हम देख सकते हैं यहाँ पर, आप देखिए, देखिए ये है, इसको संस्कृत में वल्मीक कहते हैं। और ये देखिए यहाँ पर वल्मीक है, वल्मीक यहाँ पर वल्मीक है, आप देख सकते हैं। और यहाँ का लेवल हम जांच रहे हैं अभी, आप देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर पानी फुल है। तो ये वल्मीक जहाँ पर ऐसा आपको दिखाई दे, जहाँ पर कीटे या फिर और जो चींटियाँ वगैरह रहती है, वहाँ पर इन्होंने बनाया है अपना घर, तो वहाँ पर पानी का लेवल होगी, वहाँ पर ही वो बनाएंगे। तो ये भी आप का एक संकेत है कि आप पानी को आसानी से नाप सकते हैं। ये मशीन हमने डेवलप किया है, उसकी ज़्यादा जानकारी आप को हम डिस्क्रिप्शन में भी देंगे और, और वीडियोस में भी इसकी जानकारी आती जाएगी। तो अगली बार हम और साधनों से या और प्रकार के माध्यमों से हम कैसे पानी को जांच सकते हैं, वो सारी बातें बताएं। बहुत सारे लोगों को ये अनुभव रहा है, बहुत सारे लोगों ने अनुभव किया है, वैज्ञानिकों ने अनुभव किया है कि ये विद्या वास्तव में सही है। वराहमिहिर ने बृहत्संहिता नामक ग्रंथ में तीस प्रकार के ऐसे इंगित किए हैं, तीस प्रकार के ऐसे वृक्ष और ऐसे अनेक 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 संकेत भी बताए हैं, जिससे हम वाटर लेवल के संकेत को नापकर हम फिर उसका उपयोग करके आसानी से हम खेती में या फिर अपने जो रोज़ बरोज़ के जीवन में पानी का उपयोग है वो उसमें हम सफलता पा सकते हैं पानी के खोज में। तो इतना ही, आज फिर से हम दूसरे वीडियोस में ये सारी माहिती देंगे। धन्यवाद।